हेलीकॉप्टर पॉलिटिक्स का विश्लेषण करेंगे, जिसकी शुरुआत हम आपको एक वीडियो दिखाकर करना चाहते हैं। यह वीडियो तमिलनाडु के नीलगिरी का है, जहां चुनाव आयोग का फ्लाइंग स्क्वाड एक हेलीकॉप्टर की तलाशी ले रहा है। चुनाव आयोग और पुलिस के अधिकारी हेलीकॉप्टर के चारों तरफ खड़े होकर हेलीकॉप्टर के अंदर झांक रहे हैं, आपस में बातें कर रहे हैं, हेलीकॉप्टर की सीटों के नीचे भी देख रहे हैं। वीडियो देखकर लग रहा है जैसे वो कैश या अन्य किसी चीज की तलाशी कर रहे हैं। अब आप कहेंगे कि इस वीडियो में कौन सी खास बात है? चुनावों के दौरान तो चुनाव आयोग की टीमें ऐसी तलाशी लेती ही रहती हैं। तो खास बात यह है कि जिस हेलीकॉप्टर की तलाशी चुनाव आयोग का फ्लाइंग स्क्वाड ले रहा है, उसमें सवार होकर rahul gandhi नीलगिरी पहुंचे थे। कर्नाटक के मैसूर से तमिलनाडु के नीलगिरी तक हेलीकॉप्टर का सफर करके rahul तो सड़क के रास्ते केरल में अपने संसदीय क्षेत्र वायनाड चले गए, जहां वो चार दिन रहकर चुनाव प्रचार करने वाले। तो जैसे ही rahul हेलीकॉप्टर से उतरकर निकले, वैसे ही चुनाव आयोग की टीम उनके हेलीकॉप्टर की जांच करने पहुंच गई। चुनाव आयोग की तरफ से यह नहीं बताया गया कि वो rahul gandhi के हेलीकॉप्टर में किस चीज की तलाशी ले रहे थे। वैसे चुनावों के दौरान चुनाव आयोग के फ्लाइंग स्क्वाड्स नेताओं और प्रत्याशियों के वाहनों की सरप्राइज चेकिंग करते रहते हैं, जिसका प्रमुख मकसद चुनावों में काले धन के इस्तेमाल को रोकना होता है। वैसे तो rahul gandhi के हेलीकॉप्टर की जांच भी इसी सरप्राइज चेक अभियान का हिस्सा है, जिसमें चुनाव आयोग की टीम को rahul gandhi के हेलीकॉप्टर से कुछ नहीं मिला। लेकिन चुनाव आयोग की मंशा पर सवाल उठाने का मौका ढूंढने वाली congress को एक और मौका जरूर मिल गया।
तो प्रधानमंत्री के हेलीकॉप्टर भी चेक कीजिएगा, गृह मंत्री के हेलीकॉप्टर को भी चेक कीजिएगा, ठीक है, मंजूर है। परसों दिन मेरे गाड़ी का भी चेक किया गया, मेरे शेविंग क्रीम को निकाला गया, टूथपेस्ट को निकाला गया, सारे मेरे सूटकेस को निकाला गया। मैं चुप रहा, मैंने कहा जो कुछ करना करो, कुछ नहीं है। प्रधानमंत्री चेकिंग करो, चॉपर, प्रधानमंत्री के चॉपर को चेक करो, गृहमंत्री के चॉपर को चेक करो, सभी चॉपर को चेक करो, लेवल प्लेइंग फील्ड करो।
वैसे एक बात तो यहां एकदम साफ है कि चुनाव आयोग को यह अधिकार है कि वो चुनाव आचार संहिता के दौरान किसी भी नेता का हेलीकॉप्टर चेक कर सके, लेकिन अपने नेता के हेलीकॉप्टर की तलाशी से आहत congress चुनाव आयोग को प्रधानमंत्री और गृह मंत्री के हेलीकॉप्टर की तलाशी लेने का चैलेंज दे रही है। लेकिन क्या चुनाव आयोग प्रधानमंत्री के हेलीकॉप्टर की तलाशी ले सकता है?
पिछले लोकसभा चुनाव के दौरान सोलह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को ओडिशा के संबलपुर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रैली करने पहुंचे थे। तब चुनाव आयोग के फ्लाइंग स्क्वाड ने उसी तरह प्रधानमंत्री मोदी के हेलीकॉप्टर की तलाशी ली थी, जिस तरह आज rahul gandhi के हेलीकॉप्टर की तलाशी ली गई। तब प्रधानमंत्री के हेलीकॉप्टर की तलाशी लेने वाले फ्लाइंग स्क्वाड को आई ए एस मोहम्मद मोहसिन लीड कर रहे थे, जिन्हें चुनाव आयोग ने चीफ ऑब्जर्वर नियुक्त किया था। तब बी जे पी ने प्रधानमंत्री के हेलीकॉप्टर की तलाशी लिए जाने की शिकायत चुनाव आयोग को की थी, जिसके बाद आई ए एस मोहसिन को निलंबित कर दिया गया था। उनके सस्पेंशन लेटर में इसकी वजह बताई गई थी कि आई ए एस मोहसिन ने एस पी जी सुरक्षा प्राप्त व्यक्तियों से जुड़े प्रोटोकॉल का उल्लंघन किया और अपने कर्तव्य की अवहेलना की। आई ए एस मोहसिन को निलंबित करने के आदेश में चुनाव आयोग ने कहा था कि उन्होंने दो हज़ार उन्नीस के दिशा निर्देश संख्या छिहत्तर और दो हज़ार चौदह के चुनाव निर्देशों के दिशा निर्देश संख्या चार सौ चौसठ की अवहेलना की। ये दिशा निर्देश चुनाव अभियान के दौरान उम्मीदवारों के वाहनों के इस्तेमाल से जुड़े हैं, जिनके मुताबिक कोई भी प्रत्याशी अपने चुनाव अभियान में सरकारी वाहनों का इस्तेमाल नहीं कर सकता। हालांकि प्रधानमंत्री और एस पी जी सुरक्षा प्राप्त अन्य व्यक्तियों को इसमें छूट प्राप्त है। यानी प्रधानमंत्री चुनाव प्रचार के दौरान सरकारी वाहनों का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन क्या कोई चुनाव अधिकारी प्रधानमंत्री या एस पी जी सुरक्षा प्राप्त व्यक्ति के वाहन की जांच कर सकता है? इस बारे में चुनाव आयोग की तरफ से कोई स्पष्ट निर्देश नहीं है। यानी चुनाव आयोग के दिशा निर्देशों में इस बात की कोई क्लैरिटी नहीं है कि चुनाव आयोग के अधिकारी प्रधानमंत्री के वाहनों की जांच कर सकते हैं या नहीं। चुनाव आयोग ने यह कभी स्पष्ट नहीं किया कि प्रधानमंत्री के हेलीकॉप्टर की तलाशी लेने वाले आई ए एस अधिकारी को निलंबित क्यों किया गया। हालांकि बाद में उनका निलंबन रद्द कर दिया गया था, क्योंकि सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल यानी सी ए टी ने आई ए एस मोहसिन का बचाव करते हुए अपने आदेश में कहा था कि एस पी जी सुरक्षा प्राप्त लोगों को सुरक्षा और सुरक्षा का उचित आश्वासन उपलब्ध कराया जाना चाहिए, लेकिन यह नहीं कहा जा सकता कि वो किसी भी चीज और हर चीज के लिए पात्र है। तब प्रधानमंत्री के हेलीकॉप्टर की जांच करने वाले आई ए एस अधिकारी के निलंबन को लेकर चुनाव आयोग की निष्पक्षता पर सवाल उठे थे और ये सवाल सिर्फ विपक्षी दलों की तरफ से नहीं उठाए गए थे। तब भारत के पूर्व चुनाव आयुक्त एस वाई कुरैशी ने सोशल मीडिया पर कहा था कि प्रधानमंत्री के हेलीकॉप्टर की जांच करने पर ओडिशा में तैनात आई ए एस अधिकारी को निलंबित करना न सिर्फ दुर्भाग्यपूर्ण है, बल्कि चुनाव आयोग और खुद प्रधानमंत्री की छवि सुधारने के एक अच्छे मौके को गंवाना भी है। एस वाई कुरैशी ने कहा था कि प्रधानमंत्री के हेलीकॉप्टर पर रेड से यह दिखाया जाना चाहिए था कि कानून की नजर में सब बराबर है। ऐसा करके चुनाव आयोग और प्रधानमंत्री दोनों की आलोचनाओं का जवाब दिया जा सकता था। एक दिलचस्प बात यह भी है कि ओडिशा के संबलपुर में प्रधानमंत्री मोदी के हेलीकॉप्टर की जांच से एक दिन पहले ही तत्कालीन केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें वो चुनाव आयोग के फ्लाइंग स्क्वाड पर गुस्सा होते देखे गए थे, क्योंकि फ्लाइंग स्क्वाड की टीम उनके हेलीकॉप्टर की तलाशी लेने पहुंची थी। पिछले लोकसभा चुनाव के दौरान ही ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के हेलीकॉप्टर की तलाशी भी ली गई थी, जिसके वीडियो में नवीन पटनायक अपने हेलीकॉप्टर की जांच करने पहुंची टीम का स्वागत करते नजर आए थे। पिछले लोकसभा चुनाव की तरह इस बार भी चुनाव आयोग के फ्लाइंग स्क्वाड्स चुनाव प्रचार में जुटे नेताओं के वाहनों और हेलीकॉप्टरों की जांच में जुटे हैं और इस बार rahul gandhi के हेलीकॉप्टर की तलाशी पर विवाद हो गया है और चुनाव आयोग की मंशा पर एक बार फिर से सवाल उठ रहे हैं।
बीजेपी अपने लोगों की चेकिंग नहीं करेगी। अभी कलकत्ता में सुनने में आया अभिषेक बनर्जी का हेलीकॉप्टर चेक किया। अभी congress के नेता और इंडिया गठबंधन के सहयोगी दल के नेता का आपने चेक किया। ठीक है, कोई बात नहीं है, चेक करना जरूरी है, लेकिन चेक की मंशा ये नहीं होनी चाहिए, नीयत ये नहीं होनी चाहिए किसी को बदनाम करना है। आपने चंदा लिया, आपने वसूली की, एक ही व्यक्ति ने दो लोगों को पैसा दिया। आज जो महंगाई और भ्रष्टाचार दिख रहा है ये वसूली के कारण है। जिन कंपनियों से इन्होंने चंदा वसूला है उन कंपनियों की चीजें चंदे से पहले कितनी सस्ती थी और चंदे के बाद कितनी महंगी, आप उसी से अंदाजा लगा सकते हैं।
অভিষেকের কালকে একটা মিটিংয়ে যাওয়ার কথা ছিল, হেলিপ্যাডে চলে গিয়ে ইনকাম ট্যাক্স বাবুরা হেলিপ্যাডে নাকি হেলিকপ্টারে নাকি সোনার টাকা নিয়ে আসছে। আমরা ওটা আমরা করি না, ওটা বিজেপিরা করে। তার কারণ ওরা বিএসএফ এর এতে আসে, ওরা ওরা সিআইএসএফ এর এতে আনে, এরা প্লেনে আনে। কোনোদিন কোনো পুলিশের সাহস হয়েছে তাদের গিয়ে চ্যালেঞ্জ করার? আর আমরা এসব নিয়ে ঘুরি না।
rahul gandhi के हेलीकॉप्टर की तलाशी पर विपक्षी दलों के सवालों पर चुनाव आयोग की तरफ से कोई आधिकारिक बयान तो नहीं आया है, लेकिन बिना नाम लिए चुनाव आयोग ने सफाई जरूर दी है। चुनाव आयोग ने एक बयान जारी करते हुए कहा है कि तमिलनाडु के नीलगिरी में ही चुनाव आयोग ने एक बड़े नेता के काफिले की सेलेक्टिव चेकिंग और ड्यूटी में लापरवाही बरतने के लिए फ्लाइंग स्क्वाड को निलंबित किया गया। इस तरह अधिकारियों ने एक राज्य के मुख्यमंत्री और एक अन्य राज्य के उप मुख्यमंत्री के वाहन की भी तलाशी ली थी। यानी चुनाव आयोग ने बिना किसी घटना का जिक्र किए सफाई दी है कि वो नेताओं के काफिलों और वाहनों की तलाशी लेने के मामले में सेलेक्टिव नहीं।
Zee News.